नमस्कार, स्वागत आपका breaking with agenda में। मैं आपके साथ पूजा राठौर शर्मा और आज breaking विद एजेंडा में चर्चा दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले देश में खुल रही सियासी नफरत और मोहब्बत की दुकानों की चर्चा इसलिए भी क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी ने देश में मोहब्बत की दुकानें खोलनी शुरू कर दी है, जो कि विदेश जाकर भी वो खोलने में जुटे हुए हैं। लेकिन BJP उनकी दुकान को नफरत का शॉपिंग मॉल बता रही है और खुद के विचारों को देश के लिए सबसे अच्छा बता रही है। अब देश जो कि चुनाव के हिसाब से जनता या वोट बैंक से होता है, वो किसकी दुकान पसंद करने वाली है, यही आज की चर्चा का विषय है। यहां एक आंकड़ा भी समझना बेहद जरूरी है कि राहुल की मोहब्बत की दुकान से Congress को हिमाचल और कर्नाटक में बड़ा फायदा हुआ है और अगर पूरा विपक्ष Congress के साथ उनकी दुकान का हिस्सेदार हो गया तो फायदा और भी बड़ा हो सकता है। वहीं BJP को PM Modi के चेहरे पर पूरा भरोसा है। पिछली सरकारों में किसने मोहब्बत फैलाई, किसने नफरत, इस पर भी सियासी तीर अब चलने शुरू हो चुके हैं। तो आज का सवाल यही कि जनता के असल मुद्दे महंगाई, बेरोजगारी, विकास को छोड़कर अब सियासी दुकानों और बयानों से ही दो हज़ार चौबीस का चुनाव लड़ा जाएगा। क्या नेता आरोप प्रत्यारोप की राजनीति से कभी बाहर निकलकर विकास के मुद्दे पर भी चुनाव लड़ेंगे? दो हज़ार चौबीस में किसकी दुकान के कितने हिस्सेदार होंगे और जनता को किसकी सियासी दुकान पसंद आ रही है, ये सब समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले राहुल गांधी और JP nadda, उनके बयानों को सुन लीजिए, क्या कुछ कहा।
This is Congress party's power. We are ready to, we are not being violent, we are not being aggressive, right? We are not being nasty. That is our strength. We will not change our behavior. We will not change our behavior. Because, because you cannot, the thing is you cannot, please understand, you cannot cut hatred with hatred. It's impossible. It is impossible to do. I'm not interested in trying to cut hatred with hatred. मैंने बोला था, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान। आपका काम नफरत फैलाने का है, हमारा काम मोहब्बत फैलाने का है। हम आपके लिए आपका काम थोड़ी करेंगे, हम तो अपना काम करेंगे।
जब जब भारत के नेतृत्व की थाती बनती है, एक उसका लोहा लोग मानते हैं, तब तब हमारे Congress के युवराज राहुल गांधी बढ़ते गौरव से पता नहीं उनको क्या समस्या हो जाती है। ये गौरव उनको पचता नहीं है, ये गौरव उनको अच्छा नहीं लगता है। और ऊपर से आप कहते हैं कि हम मोहब्बत की दुकान चला रहे हैं। अरे आप नफरत का मेगा शॉपिंग मॉल खोल करके बैठे हैं।
तो चलिए, नफरत और मोहब्बत के इस बाजार में आखिर जनता किसका साथ देगी, उसे कहां से मोहब्बत मिल रही है और कहां उसे नफरत मिल रही है, ये तो वोट बैंक जो है वो ही डिसाइड करेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा वक्त अब दो हज़ार चौबीस के चुनाव में रह नहीं गया है। इसी पर आज की हमारी चर्चा, आज का विश्लेषण, एक बड़ा पैनल मेरे साथ मौजूद है। आप।